हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में प्रखर गणित कार्य पुस्तिका के कार्यपत्रक नंबर एक से लेकर के तो कार्यपत्रक नंबर तीस तक A to Z complete solution हम इस वीडियो में देखेंगे। जैसे कि बच्चों आप देख सकते हो, प्रखर गणित कार्य पुस्तिका कक्षा आठ सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस की न्यू बुक हम यहाँ पर लेकर के आ चुके हैं और इस वीडियो में आपको प्रखर कार्य पुस्तिका का कंप्लीट सॉल्यूशन बताया जाएगा। तो बच्चों आपको कार्यपत्रक नंबर एक से लेकर के कार्यपत्रक नंबर तीस तक किसी भी कार्यपत्रक को सॉल्व करना हो, आप इस वीडियो को देख करके आसानी से सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर हम आपकी कार्यपत्रक नंबर एक से कार्यपत्रक को सॉल्व करना स्टार्ट कर रहे हैं, तो कार्यपत्रक नंबर तीस तक आपको सभी कार्यपत्रक के उत्तर बताएंगे। और बच्चों लास्ट वीडियो में हमसे एक या दो प्रश्न में थोड़ी सी मिस्टेक भी हो गई थी, तो इस वीडियो में आपकी एक भी मिस्टेक मिस्टेक नहीं मिलेगी। और हमने कोशिश की है कि बच्चों आपके लिए सभी जो प्रश्न हैं उनको अच्छे से समझा पाए और कोई भी मिस्टेक ना हो। तो इस वीडियो में कोई मिस्टेक वगैरह नहीं है, अच्छे से आपको सॉल्व कर लेना है सभी कार्यपत्र के उत्तर। दक्षता हमें दी है संख्याओं को पहचानने, अंकों एवं शब्दों में लिखने की समझ बना पाना। देखिए बच्चों रट्टा मत मारिएगा, जो जो क्वेश्चंस मैं आपको समझा रहा हूँ अच्छे से समझिएगा, जिससे आपको लंबे टाइम तक सभी जो क्वेश्चन है याद रहें। पहले नंबर का अगर बच्चों हम प्रश्न देखते हैं तो इन संख्याओं को ठीक पहले एवं ठीक बाद में आने वाली संख्याएँ हमें लिखनी हैं। अब बच्चों यहाँ पर जो संख्याएं हैं हमें शब्दों के साथ साथ अंकों में भी दी है, तो अंकों में संख्याएं देखने को मिलेंगी और शब्दों में देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर बच्चों ठीक पहले और ठीक बाद में आने वाली जो संख्या है हमने लिख दी है। ठीक इसी प्रकार से आप भी लिखोगे। यहाँ से देख करके सभी जो संख्या है बच्चों आपको नोट कर लेना है। एक उदाहरण के लिए बच्चों मैं आपको बता दूं, 909 से पहले 908 आता है तो वह लिखा, 909 के बाद में 910 आता है तो वह लिखा। कुछ इस प्रकार से भी आप समझ सकते हो। मान लीजिए हमें दो दिया है तो दो से पहले एक आता है तो वह हमें लिखना रहेगा, दो के बाद में तीन आता है तो वह हमें लिखना रहेगा। ऐसे ही हमने सभी संख्याओं में किया है। यहाँ पर जो हमें संख्याएँ दी हैं ऐसे ही आपको करके लिख लेना है। और बच्चों अंकों के साथ शब्दों में भी संख्याएं दी थी तो शब्दों में भी हमने लिखा है। तो ये रहेगा आपका पहला प्रश्न। इसके बाद में बच्चों संख्या क्रम को पहचान कर छूटी हुई संख्याएं हमें जो आपका दूसरा प्रश्न दिया है इसमें लिखनी थी। अब देखिए दूसरे नंबर के प्रश्न को भी हमने बच्चों यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। जो प्रश्न क्रमांक दो है इसमें टोटल आपको पाँच क्वेश्चन दिए हैं और पांचों प्रश्नों के उत्तर रेड कलर में हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। संख्या क्रम को आपको पहचानना है, संख्या क्रम के अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना है। जैसे कि संख्या क्रम किस टाइप का होता है बच्चों, मान लीजिए कि कोई क्रम चल रहा है, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए तीन चल तीन लिखा है, चार लिखा है, पाँच लिखा है, तो जाहिर सी बात है पाँच के बाद में छः सात आठ नौ दस आएंगे। तो यही संख्या क्रम होता है। यहाँ पर भी कुछ इसी प्रकार से चीज़ें लिखी थी, तेरह सौ पंचानवे, छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, सौ, चौदह सौ एक, चौदह सौ दो, ठीक है। तो ये आप यहाँ से करिएगा। इसके बाद में बच्चों हमें रिक्त स्थान कंप्लीट करने थे तो रिक्त स्थान भी हमने यहाँ पर लिख दिए हैं।
तो रिक्त स्थान आप यहाँ से देख करके बच्चों नोट कर लोगे, जैसे कि सात सौ अंठानवे तो पहले से लिखा था, फिर नौ हज़ार एक सौ बहत्तर दिया था तो नौ हज़ार एक सौ बहत्तर हमने लिख दिया, छः हज़ार दो सौ पंचानवे लिख दिया, चार हज़ार चार सौ तीस हमने लिखा। अब जो तीसरे नंबर के प्रश्न के बाद में चौथे नंबर का जो आपका प्रश्न था, इसमें हमें करना क्या था, ये आप समझिए। एक हज़ार आठ को हमें शब्दों में लिखना था, तो ये सा वाला जो आपका है एक हज़ार आठ, ये सही है, ये शब्दों में हमने लिखा। चलिए तो वर्कशीट एक यानी कि कार्यपत्रक नंबर एक तो बच्चों आपका कंप्लीट होता है। कार्यपत्रक नंबर दो को हम समझ लेते हैं। अब इन संख्याओं के विस्तार रूप हमें लिखना है, तो पहले नंबर के प्रश्न को हम देखेंगे। संख्याओं का विस्तार रूप हमें लिखना है, तो बच्चों विस्तार रूप हमने यहाँ पर करके लिख दिया। विस्तार रूप किस प्रकार से लिखते हैं बच्चों, जैसे कि ये वाली संख्या इकाई की होती है, ये दहाई की, ये सैकड़े की, ये हज़ार की, ये दस हज़ार की, ठीक है। अब एक दस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस में जो आपका आठ है, आठ बच्चों आपका यहाँ पर किसका है, इकाई का है, दो आपका दहाई का, पाँच सैकड़े का, जीरो आपकी हज़ार की है और एक आपका है दस हज़ार का। तो बस हमने सारी जो संख्याएँ थी एक इसी प्रकार से हमने लिख दी। और भी जो संख्या है आपको ऐसे देख करके दस हज़ार की को दस हज़ार की के स्थान पर और हज़ार की को हज़ार की पे, सैकड़े की को सैकड़े की पे और दहाई को दहाई की, इकाई को इकाई की। अब जो नीचे दी गए विस्तार रूप के लिए हमें संख्या लिखनी थी, तो देखिए नीचे जो संख्या हमें दी है विस्तार रूप के लिए हमने संख्याएं लिखी है, आप भी यहाँ से लिख लोगे। देखिए बच्चों दस हज़ार की जो संख्या है इस वाले बॉक्स में आ जाएंगी, हज़ार वाली इसकी में, सैकड़े में इसकी में, दहाई की इसकी, इकाई की इसकी, और जिनके लिए हमें संख्याएं नहीं दी उसमें हम लगाएंगे जीरो। अब एक प्रश्न आप समझिए, यहाँ पर पाँच दस हज़ार का दिया था तो पाँच हमने दस हज़ार के स्थान पर लिख दिया, सात सैकड़े का दिया था तो सात सैकड़े के स्थान पर लिख दिया, पाँच इकाई का दिया था तो पाँच इकाई वाली लाइन में लिख दिया, हज़ार का कुछ नहीं था, दहाई का कुछ नहीं था तो हमने जीरो लिख दी और हमारी जो संख्या थी बन करके तैयार हुई पचास हज़ार सात सौ पाँच। ऐसे ही बाकी के जो प्रश्न हैं हमने किए हैं। नीचे दी गई संख्याओं में अंकों के स्थानीय मान लिखिए। अब जो जो संख्याएं हमें दी हैं उनके स्थानीय मान हमें लिखने थे। स्थानीय मान हम किसी भी संख्या का किस प्रकार से निकालते हैं वह मैं आपको बता दूं। बच्चों मान लीजिए, देखिए यह हमें पता है कि इधर की संख्या इकाई की होती है, दहाई की, ये सैकड़े की, ये हज़ार की, ये दस हज़ार की। अगर संख्या दस हज़ार के स्थान पर है, जैसे कि दो दस हज़ार के स्थान पर है, तो दो को दस हज़ार से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, बीस हज़ार इसका हमारे पास आ जाएगा, यानी कि दो का स्थानीय मान हुआ बीस हज़ार। ठीक है, ऐसे ही हमें सभी संख्याओं को निकालना होता है। जैसे कि आठ का अगर निकालना है, आठ सैकड़े के स्थान पर है तो बच्चों सैकड़ा यानी कि होता है सौ, तो सौ से हम इंटू करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास आठ सौ। छः बच्चों दहाई के स्थान पर है, जो संख्या दहाई के स्थान पर होती है उसे हम क्या करते हैं, दस से इंटू करते हैं तो साठ आ जाएगा। एक और ट्रिक इसकी मैं आपको बता देता हूँ बच्चों, मान लीजिए दो का स्थानीय मान निकालना है तो दो लिखेंगे, दो के पीछे चार संख्या है, एक दो तीन चार, तो चार जीरो लगा देंगे, ये दो का स्थानीय मान आ चुका है। इसी प्रकार से आप सभी संख्याओं के स्थानीय मान निकाल सकते हैं। मान लीजिए आठ का स्थानीय मान निकालना है तो आठ हम लिखेंगे, आठ के पीछे कितनी संख्या है, दो संख्या है, दो जीरो लगा देंगे, या आठ का स्थानीय मान आ चुका है। जीरो का स्थानीय मान बच्चों हमेशा जीरो ही रहता है।
अब चलिए पहले नंबर के क्वेश्चन को मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, समझा दिया है, आप इसके अकॉर्डिंग कर लोगे। और यहाँ पर जो आपका आंसर है वह बच्चों आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। और जो दूसरे नंबर का जो प्रश्न है इसे आप यहाँ से नोट कर लोगे, ठीक है। एंड बच्चों आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, रात रात भर जग करके जो पीडीएफ है ये तैयार करते हैं, आपके आंसर्स वगैरह निकालते हैं, आपको समझाने के लिए तैयारी करते हैं। इसके लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। चलिए ये आपका कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद में बच्चों यहाँ पर आपका कार्यपत्रक नंबर तीन आ जाता है। चलिए इसे हम सॉल्व करेंगे। नीचे दी गई संख्याओं के बीच में हमें ये वाले चिन्ह लगाने हैं। बच्चों इस चिन्ह का फंडा क्या है पहले आप वो समझ लीजिए। मान लीजिए एक साइड में हमें दिया है दस, एक साइड में हमें दिया है बीस, तो फिर जो चिन्ह होगा हम ऐसा वाला लगाएंगे। नुकीला भाग हमेशा छोटी संख्या के साइड रखेंगे, खुला हुआ भाग हमेशा बड़ी संख्या के साइड रखेंगे। बच्चों इसमें एक और स्थिति हमारे सामने बनती है। मान लीजिए इधर हमें दिया है ग्यारह, इधर भी हमें दिया है ग्यारह, तो फिर हम बराबर का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि ये और ये दोनों क्या है, बराबर हैं। इसी प्रकार से बच्चों हमने जो संख्याएं हैं इन्हें सॉल्व किया है, आप यहाँ से देख करके इन्हें सॉल्व कर लोगे, ठीक है। खुला हुआ भाग बड़ी संख्या के साइड, नुकीला भाग छोटी संख्या के साइड। अगर दोनों संख्याएं बराबर है तो फिर हम बराबर का चिन्ह लगाते हैं। और जो नीचे दी गई संख्या को आरोही क्रम यानी कि बढ़ते क्रम में लिखना था। बढ़ते क्रम का फंडा क्या होता है बच्चों, मान लीजिए कुछ संख्याएं हमें दी है, जैसे कि छः दिया है, सात दिया है, नौ दिया है और एक दिया है। अब इन संख्याओं को अगर हमें बढ़ते क्रम में लिखना है कैसे लिखेंगे, सबसे पहले छोटी संख्या देखेंगे, इसमें एक छोटा है एक लिखेंगे, फिर उससे बड़ा है छः तो छः लिखेंगे, फिर उससे बड़ा है सात तो सात लिखेंगे, फिर उससे बड़ा है नौ तो नौ लिखेंगे। तो ये हमारा हो गया बढ़ते क्रम, यानी कि छोटी से बड़ी संख्या आ रही है, फिर बड़ी, फिर सबसे बड़ी। अगर घटते क्रम में बोला जाए तो सबसे पहले बच्चों हम नौ लिखेंगे, यानी कि सबसे बड़ी संख्या पहले, फिर उससे छोटी सात, फिर उससे छोटी छः, फिर उससे छोटी एक। ये होता है आपका घटता और बढ़ता क्रम, आरोही और अवरोही क्रम। इसी के अकॉर्डिंग बच्चों जो संख्या है हमने यहाँ पर लिखी है, आपको भी देख करके लिख लेना है। ये रहेगा आपका आंसर, ठीक है बच्चों। एक जो आपकी लाइन यहाँ पर छूट गई है, इसमें आप क्या करोगे, देखिए मैं आपको बता दूं, ये जो संख्याएं दी है हमें, इस जो मैंने बॉक्स में बंद की, इन संख्याओं को आपको सेम नीचे लिख लेना है और ये वाला जो साइन है, ये वाला, ये आपको लगा देना है सभी में, ऐसे वाला ही साइन लगेगा सभी में, जैसे हमने यहाँ पे लगाया है ऐसा ही, ठीक है। संख्याएं एकदम सेम रहेंगी, यही आपको नीचे की लाइन में उतारना है और बस बीच बीच में आपको ये वाला जो साइन है वह लगाना है। नीचे दी गई संख्या को अवरोही क्रम घटते क्रम में हमें लिखना है, तो बच्चों यहाँ पर हमने घटते क्रम में भी लिख दिए हैं, संख्याएं आप यहाँ से देख करके नोट कर लोगे। बच्चों तीसरे नंबर के प्रश्न के बाद में चौथा प्रश्न आ जाता है, दिए गए अंकों का उपयोग करते हुए पांच अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या हमें बनानी है और पुनरावृत्ति किए बिना।
अब बच्चों सबसे बड़ी और छोटी संख्या बनाने के लिए आपको क्या करना होता है वह मैं आपको बता दूँ। मान लीजिए कोई भी संख्या हमें दी है, जैसे कि यही संख्या हम देख लेते हैं सात हज़ार छः सौ अट्ठारह। अगर इससे सबसे बड़ी संख्या हमें बनानी है तो पहले सबसे बड़ा वाला अंक हम लेंगे, जैसे कि आठ हमने लिया, फिर उससे उससे छोटा क्या बच्चों सात, तो सात लेंगे, फिर छः है तो छः लेंगे, फिर एक है तो एक लेंगे, जीरो सबसे छोटी है तो सबसे आखिरी में लेंगे। ये बच्चों हमारे पास इन संख्याओं से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या बन करके तैयार हो चुकी है। अगर बच्चों इसी संख्या से हमें सबसे छोटी बनानी हो तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे सबसे छोटी संख्या, इसमें सबसे छोटा जीरो है तो जीरो लिया, उससे बड़ा एक है तो एक लेंगे, फिर उससे बड़ा छः है तो छः लेंगे, फिर सात है तो सात लेंगे, आखिरी में हम आठ लेंगे। ये बच्चों हमारे पास संख्या बन करके तैयार हो चुकी है सबसे छोटी, ठीक है। तो ऐसे ही हमने सबसे बड़ी सबसे छोटी संख्याएं बनाई हैं, इस प्रकार से आप देख करके बना लोगे। तो बच्चों बहुत सिंपल है, बस समझने की थोड़ी सी आपको ज़रूरत है, ज़्यादा कुछ करने करने जैसा है नहीं। नीचे दिए गए सवालों को हल करते हुए खाली डिब्बों में सही संख्याएं हमें लिखनी है। तो जो सही संख्याएं जो है हमने यहाँ पर लिख दी हैं खाली डिब्बों में, आप भी देख करके यहाँ से और लिख लोगे। तो बच्चों यहाँ से आप लिखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ से आपको कंप्लीट कर लेना है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है, हल कीजिए बच्चों। इसमें तो सिंपल से हमें माइनस करना है सभी में, तो माइनस हमने कर दिया है। इसमें तीन हज़ार आठ सौ बासठ आपका आया, दो हज़ार छः सौ बहत्तर आया, सात सौ निन्यानवे, दो सौ सत्तासी। फिर जो आपका तीसरा प्रश्न है, इसमें भी बच्चों हमें प्लस करना था, तो प्लस करने पे तीन हज़ार नौ सौ अंठानवे, नौ हज़ार साठ, नौ हज़ार दो सौ इक्कीस, सात हज़ार इकतीस, दो हज़ार चार सौ अड़तालीस, तीन हज़ार पाँच सौ पाँच, एक हज़ार उनपचास और एक हज़ार एक सौ उनपचास आया। इसके बाद में बच्चों हमें जोड़ करना था, तो जोड़ करने पर जो जो चीज़ें आई हैं ये लिखी हैं। इसमें हमें घटाव करना था, तो घटाने पर जो आया है लिख दिया है। और जो कार्यपत्रक नंबर पाँच आ जाता है, इसमें हमें क्या करना है बच्चों, ये जो बोर्ड दिया है इस बोर्ड के अकॉर्डिंग हमें पूरे आंसर देने होंगे। बोर्ड में आपको सभी गांवों की जनसंख्या और महिला पुरुष की जनसंख्या दी गई है, इसे हमें देखना है, इसके अकॉर्डिंग आंसर देखने हैं। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या शाहबाद की है, शाहबाद हमने लिख दिया। सबसे कम जो जनसंख्या है सहरोल तबेटी की है, तो वह हमने लिख दिया। क्या किसी गाँव में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है, तो सभी जगह पुरुषों की अधिक है, महिलाओं की कम है, इसलिए नहीं इसमें करेंगे। फिर समरानिया की जनसंख्या नटाई से कितनी अधिक है, तो बच्चों हम क्या करेंगे, समरानिया की टोटल जनसंख्या निकला निकालेंगे महिला पुरुष की ऐड करके, और नटाई की टोटल निकालेंगे, फिर समरानिया की में से नटाई की माइनस करेंगे, एक हज़ार पाँच सौ नब्बे आपका आंसर आ जाएगा। ऐसे ही बच्चों हमने ये पाँचवा क्वेश्चन सॉल्व किया, छठा किया, सातवां किया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है आपका दूसरा प्रश्न। दूसरे प्रश्न में बच्चों आपको बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। इसमें जो आपका आंसर आएगा छः हज़ार छः सौ अट्ठावन, सा वाला ऑप्शन रहेगा। नौ ऊपर लिख लीजिएगा, छः हज़ार छः सौ अट्ठावन आपका यहाँ आ जाएगा। फिर बच्चों इसी के नीचे कुछ और क्वेश्चन दिए थे तो वह भी हमने सॉल्व कर रखे हैं। यहाँ से आप आंसर देख करके और नोट कर लोगे।
बच्चों कार्यपत्रक नंबर छः आपका आ जाता है, चलिए इसे देखते हैं। तो ये है कार्यपत्रक नंबर छः। राकेश ने बाजार से चार हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये की साइकिल खरीदी, उसने दुकानदार को दो नोट दो हज़ार के, दो नोट पाँच सौ रुपये के दिए। तो बताइए दुकान वाले ने उसे कितने रुपये वापस लौटाए। बच्चों दो नोट उसने दो दो हज़ार के दिए तो चार हज़ार हो जाएंगे, दो नोट पाँच सौ के दिए तो एक हज़ार ये हो जाएंगे। टोटल हमारे पास हो रहे हैं कितने, पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार रुपये उसने दिए हैं, साइकिल है चार हज़ार पाँच सौ नब्बे की, तो पाँच हज़ार में से चार हज़ार पाँच सौ नब्बे हम माइनस कर देंगे, चार सौ दस रुपये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद में जो दूसरा प्रश्न है, एक पानी की टंकी में तीन हज़ार दो सौ बीस लीटर पानी है, उसी टंकी में नौ सौ निन्यानवे लीटर पानी और भरा गया है, बताइए कि अब टंकी में कुल कितना पानी है। तो बच्चों तीन हज़ार दो सौ बीस पहले था, नौ सौ निन्यानवे और भर दिया, दोनों को प्लस कर देंगे, चार हज़ार दो सौ उन्नीस आएगा, यानी कि अब जो टंकी है उसमें चार हज़ार दो सौ उन्नीस लीटर पानी है। शंकर ने अपने गोदाम के लिए तीन हज़ार दो सौ पिछहत्तर किलोग्राम चावल, दो हज़ार सैंतीस किलोग्राम गेहूँ, सात सौ सैंतीस किलोग्राम दाल खरीदी, बताइए कि उल, उसने कुल कितने किलोग्राम अनाज खरीदा। तो जो तीनों को प्लस करेंगे, इसे, इसे और इसे, जब प्लस करने पर हमारा आंसर आएगा छः हज़ार उनपचास, तो टोटल उसके पास जो अनाज है छः हज़ार उनपचास किलोग्राम उसने अनाज खरीदा है। चौथे नंबर के जो प्रश्न है बच्चों, ये आपका आंसर रहेगा, ये और ये, तो यहाँ से नोट आप कर लीजिएगा। इसके बाद में बच्चों पाँच नंबर का प्रश्न है, करना क्या था, थोड़ा सा प्रश्न समझ लीजिएगा। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, चार अंकों की सबसे बड़ी जो संख्या होती है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे होती है, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या सौ होती है, है ना, के योगफल, तो इन्हें बच्चों प्लस कर लेंगे। ठीक है, प्लस करने पर हमारे पास क्या आ जाएगा, एक हज़ार निन्यानवे। ठीक है, दस हज़ार निन्यानवे हमारे पास आ जाएगा। कि सबसे बड़ी संख्या को घटाने पर कौन सी संख्या प्राप्त होगी, दस हज़ार निन्यानवे में से क्या बोला है, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ सौ निन्यानवे होती है, इसे घटाने पर हमें नौ हज़ार सौ प्राप्त हो रहा है। यही आपका आंसर है, बस इतना ही आपको करना है। अगला एक हमारा आ जाता है, संख्या आठ के आठ अंकों में लिखते हैं, आठ हज़ार आठ को अंकों में लिखते हैं, तो बच्चों ये लिखते हैं। फिर आपके दूसरे प्रश्न का आंसर सात हज़ार सत्तर होगा। पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या बनानी है बच्चों, अभी मैंने आपको बड़ी और छोटी संख्या बनानी बताई थी। अगर बड़ी बनानी है तो सबसे पहले बड़ी संख्या लिखिए, छोटी बनानी है तो सबसे पहले छोटी संख्या लिखिए। ठीक है, और चौथे नंबर के प्रश्न में चौदह हज़ार नब्बे आपका आंसर रहेगा। संख्या क्रम को पहचानिए, छोटी हुई संख्या हमें लिखनी थी, तो ये पूरा लाइन वाइज चल रहा है, ओनली ऑन इसमें तो गिनती ही है बच्चों, पढ़ते जाइए और लिखते जाइए। पंचानवे के बाद छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे, चौदह सौ, चौदह सौ, एक, दो। ऐसे ही आपका दूसरे प्रश्न में होगा। दूसरे में बस फ़र्क इतना सा है कि शब्दों में है। फिर जो बच्चों आपका छठा प्रश्न है, छठे में हमें चिन्ह लगाना था, बराबर जो संख्या है उनमें बराबर का लगाएंगे, बड़ी छोटी में बड़ी छोटी का लगाएंगे। फिर बच्चों ये आपका सातवें नंबर का प्रश्न रहेगा, इसे आप यहाँ से नोट कर लोगे।
और सातवें नंबर के प्रश्न के बाद में बच्चों जो आपका देखिए सातवें के बाद में डायरेक्टली यहाँ पे नौवां प्रश्न दिया, आठवां प्रश्न गायब गायब है, आपकी बुक में ही नहीं है, तो हम नौवां ही प्रश्न सॉल्व कर लेते हैं। टंकी में कुल पानी पाँच हज़ार लीटर है, निकाला गया पानी दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, पाँच हज़ार में से दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे माइनस करेंगे, आंसर आपका दो हज़ार एक लीटर आएगा। बच्चों यहाँ पर कार्यपत्रक नंबर सात आ जाता है, गुणा करना है तो सिंपल से गुणा करना है, इसमें तो कुछ है नहीं, गुणा आप कर सकते हो। आंसर हमने गुणा करके लिख दिया है बच्चों, आप भी कर लीजिएगा। तो पहले दूसरे तीसरे का बच्चों एक्सप्लेन मैंने आपको एक अलग वीडियो में कर रखा, अगर आप फुल एक्सप्लेनेशन के साथ में वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से जा कर के देख लीजिएगा, अच्छे से और समझ आ जाएगा। मतलब एक एक कार्यपत्रक के लिए एक एक वीडियो सेपरेट मैंने आपको बना रखी है। अब देखिए इस एक वीडियो में हमें कार्यपत्रक नंबर एक से तीस तक कवर करना है, तो इसमें बच्चों आपको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन तो मैं कर नहीं सकता, जितना कोशिश मुझसे हो सकती है उतनी मैं कर रहा हूँ। तो ये आप बच्चों कर लीजिएगा आंसर। फिर इसके बाद में बच्चों ये आंसर आपके रहेंगे और इसके जस्ट नीचे जो है बच्चों आपका ये आंसर्स आपके रहेंगे। चलिए ये हमारा कंप्लीट होता है। कार्यपत्रक नंबर आठ में हमें बच्चों मैच the columns यानी कि जोड़ी दी गई है, मिलान करना है। ये जोड़ी आप देखिए यहाँ से देखिए बच्चों सात इंटू एक सौ पचास को जब हम इंटू करेंगे तो, तो पूरा हमारा एक हज़ार पचास आ जाएगा। तो इससे मैच करा अस्सी इंटू नौ करेंगे, आठ नंबर बहत्तर, दो जीरो की दो जीरो आ जाएगी, यानी कि बहत्तर सौ आ रहा है तो बहत्तर सौ से मैच कर देंगे। चालीस इंटू एक सौ नब्बे करेंगे, उन्नीस चौका छत्तीस, दो जीरो की दो जीरो यानी कि छिहत्तर, उन्नीस चौका छिहत्तर, दो जीरो की दो जीरो यानी कि छिहत्तर सौ आ जाएगा। फिर बच्चों हमें यहाँ पर हमने मैच नहीं किया है, एक संख्या कौन सी, पचहत्तर इंटू तीस, तो इसे आप यहाँ मैच कर लोगे और सब तो मैच ऑलरेडी से हैं, देख करके और मैच कर लीजिएगा। अब जो रिक्त स्थान हमें कंप्लीट करना था इसमें भी हमें इंटू करना है, तो इंटू हमने करके और यहाँ पर जो है आंसर लिख दिया है, ये आंसर आप भी लिख लोगे। हल करना है बच्चों तीसरे नंबर के प्रश्न में, तो तीसरे नंबर का प्रश्न भी हमने सॉल्व करके हल करके यहाँ पर लिख दिया है। फिर बच्चों जो चौथे नंबर का प्रश्न है, चौथे नंबर के प्रश्न में चार हज़ार पाँच सौ पेंसिल है, आपका आंसर आ जाएगा। पाँचवें नंबर के प्रश्न में बच्चों आपका एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर आंसर आएगा। और छठे नंबर के प्रश्न में आपका नौ लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ पचास आंसर आएगा। बच्चों इसके बाद में कार्यपत्रक नंबर नौ आपका आ जाता है। चलिए इसे देखते हैं। एक शहर में किसी समाचार पत्र की ग्यारह सौ अंठानवे प्रतियां प्रतिदिन छपती हैं। यदि एक प्रति में बारह पृष्ठ होते हैं तो सभी प्रतियों के लिए प्रतिदिन कुल कितने पृष्ठ होंगे? ये कार्यपत्रक नंबर नौ है। ग्यारह सौ अंठानवे को बारह से हम करेंगे मल्टीप्लाई तो आंसर आपका आ जाएगा चौदह हज़ार तीन सौ छिहत्तर पृष्ठ प्रतिदिन। दूसरे नंबर के प्रश्न में बच्चों हमें तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस जो कील है एक दिन में बनती है, तो जनवरी दो हज़ार तेईस में कितनी कील बनी होंगी वह हमें बताना है। जनवरी में इकतीस दिन होते हैं, यानी कि इकतीस दिन में कितनी कील बनी है वह हमें निकालना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई कर देंगे इकतीस से, आंसर हमारे पास आ जाएगा एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर कील। ठीक है, एक विद्यार्थी ने 6236 को सैंतीस के स्थान पर तिहत्तर से गुणा कर दिया, उसका उत्तर सही उत्तर से कितना अधिक था? तो बच्चों पहले गलत और सही दोनों उत्तर हमें निकालना होंगे। इसके लिए 6236 को सैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे और 6236 को तिहत्तर से में मल्टीप्लाई करेंगे। सैंतीस से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास दो दो लाख तीस हज़ार सात सौ बत्तीस आएगा। तिहत्तर से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास में चार लाख पचपन हज़ार दो सौ अट्ठाईस आएगा। अब आंसर हमें निकालना है, इसके लिए चार लाख पचपन हज़ार दो सौ अट्ठाईस में से हम माइनस करेंगे दो लाख तीस हज़ार सात सौ बत्तीस। तो बच्चों जो फाइनल आंसर हमारे पास निकल करके आएगा वह हमारा रहेगा दो लाख चौबीस हज़ार चार सौ छियानवे। शिखर पचपन रुपये प्रति लीटर के भाव से दूध बेचता है, किसी महीने में उसने 210 लीटर दूध बेचा, तो बताइए कि उसने कुल कितने लीटर जो है दूध बेचा है। बच्चों मान लीजिए अगर आप पचपन लीटर, पचपन रुपये प्रति लीटर के हिसाब से दूध बेचते हैं, यानी कि एक लीटर को के आपको पचपन रुपये मिलते हैं, और अगर आप 210 लीटर दूध बेच देते हैं तो फिर आपको कितने पैसे मिलेंगे? सिंपल से ये आपको बताना है। ये सॉल्व करने के लिए पचपन को हम मल्टीप्लाई करेंगे 210 से, यानी कि गुणा करेंगे 210 से, आंसर हमारे पास आ जाएगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास। बच्चों जो पांचवा प्रश्न है, अभ्यास अभ्यास पुस्तिका बनाने के लिए कागज़ की पाँच हज़ार सीट उपलब्ध है। प्रत्येक सीट से अभ्यास पुस्तिका के आठ पृष्ठ बनते हैं। बताइए इन सीटों से अभ्यास पुस्तिका के कुल कितने पृष्ठ बनेंगे? बच्चों करना कुछ नहीं है, पाँच हज़ार को मल्टीप्लाई करेंगे आठ से, आंसर हमारे पास आ जाएगा चालीस हज़ार पृष्ठ। छठे नंबर का प्रश्न है बच्चों, एक जो विद्यालय उसमें 235 विद्यार्थी अध्ययनरत हैं, यानी कि 235 बच्चे पढ़ते हैं। यदि प्रत्येक विद्यार्थी को एक हज़ार दो सौ पचास रुपये छात्रवृत्ति के रूप में वितरित किए जाए तो बताइए कुल कितने रुपये छात्रवृत्ति के रूप में वितरित किए गए। सिंपल सी बात है बच्चों, दो सौ पैंतीस रुपये एक विद्या, दो सौ पैंतीस टोटल एक स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, उन्हें एक बच्चे को एक हज़ार दो सौ पचास रुपये दिए जा रहे हैं, तो दो सौ पैंतीस बच्चों को टोटल कितने पैसे दिए वह हमें बताना है। इसके लिए करेंगे क्या, दो दो सौ पैंतीस को हम मल्टीप्लाई कर देंगे एक हज़ार दो सौ पचास से, आंसर हमारे पास आ जाएगा दो लाख तिरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये सभी बच्चों को मिला करके दिए हैं। कार्यपत्रक नंबर दस बच्चों आपका आ जाता है, हल कीजिए। इसमें सबसे पहले हमें भाग करना होगा, तीन अंकीय संख्याओं को दो अंकीय संख्याओं से भाग कर पाना, तो हल कीजिए। अब ये बच्चों आप देख लीजिएगा यहाँ से, ठीक है। भागफल हमारे पास पहले में आया बत्तीस, शेषफल जीरो, दूसरे खा वाला जो है इसमें पच्चीस भागफल आएगा, शेषफल जीरो, गा वाले में पचपन भागफल आएगा, शेषफल जीरो, घा वाले में बयालीस भागफल आएगा और शेषफल जीरो। हल कीजिए, दो सौ छप्पन को चार से हमने डिवाइड किया, चौंसठ आ जाएगा। और जो बाकी की संख्याएं हैं आप देख लीजिएगा, अड़तालीस, छप्पन, पैंतीस, पंद्रह, छाछठ, ये भी आंसर आए हैं हमारे। हल करना है बच्चों, ये आप देख लीजिए, पंद्रह को चार सौ बीस से हम करते हैं तो अट्ठाईस आ जाएगा, पंद्रह को पाँच सौ पचपन से करेंगे सैंतीस, तीन सौ तीस को बाईस, तीन सौ तीस को पंद्रह से करेंगे बाईस आएगा, दो सौ पचासी को पंद्रह से करेंगे उन्नीस आएगा।
बच्चों इसमें क्या करना है आपको, देखिए ये बाईस की जगह बारह कर लीजिएगा, मैंने कर दिया है पेन से, आपको भी कर लेना है, ठीक है। बाईस नहीं है बच्चों, बारह है, थोड़ा सा गलती से लिखा गया है। तो चौदह, सत्रह, बाईस, सत्ताईस आपको लिखना है। तीसरे वाले में बाईस, छप्पन, अड़तीस, अड़तालीस आपको लिखना है। हल कीजिए, इसमें हमें हल करना था तो बच्चों चार सौ पचास को बारह से जब हम डिवाइड करेंगे तो भागफल सैंतीस, शेषफल छः आएगा। खा वाले में बच्चों, खा वाला जो आपका प्रश्न दिया है इसमें तीस भागफल, शेषफल सोलह। गा वाले में बच्चों भागफल बयालीस, शेषफल सात। घ वाले में भागफल पैंतीस, शेषफल बीस। पाँचवें में दो प्रश्न दिए हैं, का और खा, दोनों के उत्तर आप देख सकते हो। का वाले का उत्तर पैंतीस रहेगा, खा वाले का उत्तर पच्चीस रहेगा। बच्चों कार्यपत्रक नंबर ग्यारह आ जाता है, यदि एक डिब्बे में चौबीस पुस्तकें आती हैं तो बताइए छः सौ बहत्तर पुस्तकों को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की आवश्यकता होगी। बच्चों ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हमें भाग देना होता है, चौबीस को हम छः सौ बहत्तर को हम भाग देंगे चौबीस से, तो आंसर जो है हमारे पास आ जाएगा अट्ठाईस डिब्बे, अट्ठाईस डिब्बों की आवश्यकता होगी। नौ सौ अड़सठ लोग एक हॉल में फिल्म देख रहे हैं, यदि हॉल में कुर्सियों की चवालीस कतारें हैं तो बताइए प्रत्येक कतार में कितने लोग बैठे हैं। अब जो चवालीस कतार है, प्रत्येक कतार का अगर हमें निकालना है तो चवालीस से हम नौ सौ अड़सठ को भाग दे देंगे, तो नौ सौ अड़सठ को जब हम चवालीस से भाग देंगे तो आ जाएगा हमारे पास बाईस। तो एक जो पंक्ति है उसमें बाईस लोग बैठे हैं, ये आपका आंसर आ जाएगा। खेल दिवस में 350 विद्यार्थियों को विद्यालय के खेल मैदान में बराबर बराबर की संख्या में 14 पंक्तियों में खड़ा किया गया, तो बताइए प्रत्येक पंक्ति में कितने विद्यार्थी हैं। 350 को बच्चों 14 से हम मल्टीप्लाई डिवाइड हम कर देंगे, मल्टीप्लाई नहीं करना, डिवाइड करना है, तो 25 छात्र आंसर हमारा आ जाएगा। चौथे नंबर का जो प्रश्न है इसमें 450 सीमेंट की बोरियों की आवश्यकता है, यदि एक मालवाहक टेम्पो में 15 बोरियां लाता है तो बताइए बोरियों को ढोने के लिए मालवाहक टेम्पो को कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। 450 को बच्चों 15 से हम डिवाइड करेंगे, आंसर हमारे पास आ जाएगा 30। और अब जो बच्चों हमारे पास है पांचवा प्रश्न, पाँचवें नंबर के प्रश्न को सॉल्व करेंगे, आंसर आपका आ जाएगा आठ पेड़ बचेंगे। ठीक है, पूरा आंसर सॉल्व करके लिख दिया है, यहाँ से लिख लीजिएगा। बच्चों आकलन नंबर दो आ जाता है। आकलन नंबर दो के पहले प्रश्न में दो लाख उन्नीस हज़ार चार सौ पचास आंसर है, हमने टिक भी कर दिया है, आप भी कर लीजिएगा। दूसरे में हमारा बीस इंटू दो इंटू एक सौ बीस, तीसरे में हम आठ चौंसठ को चार से भाग देंगे तो जीरो, तो शेषफल बच्चों हमारा जीरो आएगा। ठीक है, तो जीरो पर कर दीजिएगा। चौथे नंबर के प्रश्न में बच्चों आपका जो आंसर आएगा एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस। गुणा करना है तो गुणा में पहले पहले वाले का, दूसरे वाले का, तीसरे वाले का, सभी का आंसर यहाँ से आप देख सकते हो। जो जो आपका छठा प्रश्न है, छठे नंबर के प्रश्न में जो आपका आंसर आएगा वह आप यहाँ से देख सकते हो। साथ ही में जो सातवां प्रश्न है इसका आंसर भी लिखा है, उसका भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद में बच्चों आठवें प्रश्न में हमें भागफल शेषफल बताना था, तो तिरतालीस भागफल आएगा, शेषफल चार आएगा। डिवाइड करके देख लीजिएगा अगर आप देखना चाहो तो। आठ सौ छत्तीस को बत्तीस से हम डिवाइड करेंगे तो भागफल छब्बीस, शेषफल चार आएगा। नौवें नंबर का जो प्रश्न है बच्चों इसका आंसर भी हमने यहाँ पर सॉल्व करके लिख दिया है, इसे भी आप यहाँ से कंप्लीट कर लोगे।
अब बच्चों कार्यपत्रक नंबर बारह आपका आ जाता है, चलिए इसे हम सॉल्व करेंगे। तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कोई प्रश्न वगैरह हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। नीचे दी गई संख्याओं में से उन संख्याओं पर गोला बनाइए जिनमें दो का पूरा पूरा भाग जाता हो। और जो उन संख्या पर हमने गोला बना दिया जो दो से विभाजित हो सकती है, दो से जिनमें भाग जाता हो, आपको भी गोला लगा लेना है। सत्य असत्य हमें छांटना है। तो देखिए बच्चों इसमें पहला वाला सत्य, दूसरा सत्य, तीसरा सत्य, चौथा सत्य, ठीक है। निम्नलिखित संख्याओं में सम और विषम संख्याएं छांटनी है। तो हमने बच्चों सम और विषम संख्याएं दोनों छांट करके लिख दी हैं, ये भी आपको लिख लेना है। फिर बच्चों जो चौथा प्रश्न है इसमें हमें सम संख्याओं पर गोला बनाना है और विषम संख्याओं पर चौकोर डब्बा बनाना है। तो जिस पे चौकोर डब्बा है चौकोर बना लीजिएगा, जिस पर गोल घेरा है गोल घेरा आपको बनाना है। इनमें दी गई सभी सम संख्याएं लिखिए। तो बच्चों सभी सम संख्याएं हमने लिख दी। दी गई सम संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या हमने लिख दी, दी गई विषम संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या लिख दी और संख्या 121 सम संख्या या विषम संख्या। तो बच्चों विषम संख्या विषम संख्या लिख लीजिएगा, ठीक है। कार्यपत्रक नंबर तेरह आपका आ जाता है। नीचे दी गई संख्या में उन संख्याओं पर गोला बनाए जिनमें पाँच से पूरा भाग जाता हो। तो गोला बच्चों हमने बना दिया जो पाँच से पूरी विभाजित हो सकती है उन पर आपको भी गोला बना लेना है जिन जिन संख्याओं पर बनाया है। सिंपल से एक बात समझ लीजिएगा बच्चों, पाँच से विभाजित ऐसी संख्याएं हो सकती है जिनके लास्ट में पाँच आ रहा हो या फिर जीरो आ रहा हो, है ना। यही संख्या विभाजित होंगी और कोई सी संख्या विभाजित नहीं होगी, या तो लास्ट में पाँच आना चाहिए या फिर जीरो आना चाहिए। नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखे ताकि संख्या दस से विभाज्य हो जाए। तो बच्चों ऐसी संख्या हमने लिख दी है, यहाँ से देख करके आप भी लिख लेंगे। दी गई संख्याओं के गुणनखंड एवं गुणनखंडों की संख्या लिखिए। और जो गुणनखंड और गुणनखंडों की जो संख्याएं हैं वह आप यहाँ से देख लोगे, ठीक है। आंसर बच्चों देखिए यहाँ पर प्रश्न भी ब्लैक कलर में है, आंसर भी ब्लैक कलर में है, तो आप अपनी बुक साथ में रखोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि कौन सा आंसर लिखा है, कौन सा प्रश्न लिखा है। भाज्य संख्याओं पर गोल घेरा बनाना था तो बच्चों भाज्य संख्याओं पर गोल घेरा बना दिया है। नीचे लिखी संख्याएं किस किस संख्या से भाज्य हैं तो वो संख्याएं भी हमने लिख दी हैं। बच्चों कार्यपत्रक नंबर चौदह आ जाता है, संख्याओं की गुणज की समझ विकसित कर पाना। निम्नलिखित संख्याओं के चार चार गुणज लिखने थे। गुणज से मतलब बच्चों अगर दो के गुणज निकालना है तो दो का पहाड़ा पढ़ते जाओ, नौ का निकालना है नौ का पहाड़ा पढ़ते जाओ, ग्यारह का निकालना है ग्यारह के पहाड़े पढ़ते जाओ। जिस भी संख्या के जितने भी गुणज निकालने हैं उतनी बार पहाड़ा पढ़ पढ़ के लिखते जाओ, बस यही गुणज होते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है।
दी गई संख्या के गुणज पर गोला लगाइए। अब देखिए पाँच का गुणज कौन सा होगा? पाँच का पंद्रह होगा, क्योंकि पाँच दिए पंद्रह होता। आठ का कौन सा होगा? आठ का बच्चों आठ ही होगा। बारह का कौन सा होगा? बारह का चौबीस होगा, क्योंकि बारह दोनों चौबीस होता है। सोलह का कौन सा होगा? सोलह ही होगा। बत्तीस होता तो बत्तीस भी गुणज होता, अड़तालीस होता तो अड़तालीस भी गुणज होता, क्योंकि सोलह के पहाड़े में ये सभी संख्याएँ आती हैं। गोल घेरा बना दीजिएगा जिन पर हमने बनाया है। तीसरे नंबर के प्रश्न को आप यहाँ से नोट कर लीजिएगा। और इसके बाद में बच्चों दो और दस में सबसे छोटा समान गुणज याद कीजिए, तो इसका आंसर भी हमने लिख रखा है। बच्चों पाँचवा और छठा क्वेश्चन भी आप यहाँ से देख सकते हो। चलिए इनके बाद में हम देख लेते हैं बच्चों कार्यपत्रक नंबर पंद्रह, दक्षता समान गुणनखंड की समझ विकसित कर पाना। और जो आंसर्स हमने यहाँ पर नोट करके लिख दिए हैं, आपको भी लिख लेना है। बॉक्स में संख्या लिखी है तो बॉक्स में संख्याएं हमने लिख दी हैं। संख्याओं का गुणनखंड वृक्ष पूर्ण करना है, तो ये है बच्चों गुणनखंड वृक्ष, यह हमने पूर्ण करके लिख दिया है। जो जो खाली डब्बे थे उनमें आंसर्स लिखे हैं, आप भी लिख लोगे। इसके बाद में निम्नलिखित संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड कीजिए, तो अभाज्य गुणनखंड भी बच्चों हमने यहाँ पर लिख दिए, कर दिए हैं और लिख भी दिए हैं। चलिए बच्चों ये कार्यपत्रक नंबर आपका कंप्लीट होता है। कार्यपत्रक नंबर सोलह आपका आ जाता है। इसमें बच्चों जो जो हमें लिखने थे, भिन्न बराबर अंश बटा हर होता है और बॉक्स में जो संख्याएं लिखी हैं वे आप लिख लीजिएगा, देख लीजिएगा। देखिए बच्चों कैसे निकालते हैं, मान लीजिए टोटल तीन भाग है तो तीन टोटल भाग को हम नीचे लिखते हैं और एक भाग छायांकित है तो एक ऊपर लिख देंगे। इसमें बच्चों टोटल भाग चार है तो चार हम लिख देंगे, एक भाग छायांकित है तो एक ऊपर लिख देंगे, अगर दो भाग छायांकित होते तो ऊपर दो लिख देते हैं। बस ऐसे ही आपको करना होता है। तो यहाँ जो जो हमने लिखा है लिख लीजिएगा। इसके बाद में बच्चों भिन्नों को देख करके आकृतियों को छायांकित करना था तो हमने छायांकित कर दी है। दो बटा पाँच दिया, टोटल भाग पाँच है, छायांकित हमें दो करना है, ऊपर जो संख्या दी होगी उतने ही भाग हमें छायांकित करने हैं। ठीक है, इसमें तीन दिया था तीन भाग छायांकित करे, इसमें दो दिया था दो भाग छायांकित करे, इसमें पाँच दिया था तो पाँच भाग छायांकित किए। छायांकित भाग को उनके भिन्न के साथ मिलान करना है, कैसे करेंगे बच्चों? देखिए हमने लिख भी दिया जिससे आपको समझ आ जाए। दो बटा तीन को दो बटा तीन से, एक बटा तीन को एक बटा तीन से, एक बटा चार को एक बटा चार से, एक बटा दो को एक बटा दो से, एक बटा चार को यहाँ, फिर एक बटा दो को यहाँ, एक बटा तीन को यहाँ, इसे यहाँ, ठीक है। ये एक हमारे पास बच रहा है एक बटा दो, तो इसे आपको यहाँ कर लेना है, ठीक है। ये हमारा कंप्लीट होता है। चलिए इसके बाद में देखते हैं अगला कार्यपत्रक नंबर सत्रह आ जाता है। कौन सी आकृतियों में भिन्न के ऊपर दी गई आकृतियाँ भिन्न के बराबर हैं, उचित पर सही निशान हमें लगाना है। तो लगा दीजिएगा बच्चों जो जो हमने लगाए हैं। पहले के बाद में बच्चों हमारा आ जाता है दूसरा प्रश्न, दी गई आकृतियों में छायांकित भाग की भिन्न संख्या लिखकर आरोही क्रम में हमें लिखनी थी। तो ये हमने लिख दी है पाँच बटा नौ, एक बटा चार, एक बटा तीन, एक, तीन बटा चार, एक बटा दो, ये सभी संख्याएँ आप लिख लीजिएगा। छोटी भिन्न पर हमें गोला बनाना था तो गोल घेरा हमने बना दिया है छोटी भिन्न पर। फिर बच्चों निम्नलिखित भिन्नों को सरलतम रूप लिखना था तो सरलतम रूप हमने यहाँ पे लिख दिया है। और खाली बॉक्स में हमें ये वाले चिन्ह लगाने थे तो बच्चों ये वाले चिन्ह हमने बना दिए हैं, उपयुक्त चिन्ह हमने लगा दिए हैं। बच्चों इसके बाद में कार्यपत्रक नंबर अठारह आ जाता है। चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। जीरो पॉइंट एक का दसवां भाग कहा जाता है, तो बताइए निम्न को क्या कहेंगे। तो बच्चों ये देख लीजिए, सबका भाग हमने लिख दिया है जो जो कहेंगे, और आंसर भी हमने नोट कर दिए हैं। पहला, दूसरा, तीसरा तीनों प्रश्न आप यहाँ से कंप्लीट कर लोगे। इसके बाद में बच्चों चौथा और पांचवा प्रश्न हमें यहाँ पर दिया है, तो ये हमने मैच कर दिए हैं और लिख भी दिया है इनके आंसर। तो आंसर जो है आपको यहाँ से लिख लेना है। नीचे दी गई मिश्रित भिन्नों को दशमलव संख्याओं में लिखिए, तो यहाँ पर बच्चों दशमलव संख्याओं में हमने लिख दिया है। चलिए इसके बाद में सातवां जो प्रश्न है दशमलव संख्याओं का विस्तार रूप लिखिए, तो विस्तार रूप बच्चों हमने यहाँ पर लिख दिया है। आकलन तीन आ जाता है बच्चों। आकलन तीन के पहले प्रश्न में दो हज़ार बीस आंसर होगा, दूसरे प्रश्न में दो आंसर होगा। हमने टिक भी कर दिया है जो आंसर है उस पर। संख्या दो चार आठ का सबसे छोटा समान गुणज होगा आठ, निम्न में सबसे छोटी भिन्न है तो दो बट्टा ग्यारह आ जाएगा आपका। संख्याओं में सम और विषम संख्याएं छांटिए, तो बच्चों इसमें सम और विषम संख्याएं हमने छांट करके लिख दी हैं, आपको भी लिख लेना है। नीचे लिखी संख्याएं किस किस संख्या से भाज्य हैं, तो बच्चों जो जो संख्याओं से भाज्य है वह भी हमने यहाँ पर कर दिया है। संख्याओं पंद्रह पैंतालीस साठ का सबसे छोटा समान गुणज ज्ञात कीजिए, तो एक सौ अस्सी सबसे छोटा समान गुणज होगा। निम्नलिखित निम्नलिखित संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड हमें बताने थे, तो अभाज्य गुणनखंड बच्चों यहाँ पर है, यहाँ से आप देख सकते हो।
निम्नलिखित भिन्नों को सरलतम रूप लिखिए तो बच्चों भिन्नों के जो सरलतम रूप है वह हमने यहाँ पर लिख दिए हैं, यहाँ से देख लीजिएगा, कर लीजिएगा। नीचे दी गई मिश्रित भिन्नों को दशमलव संख्याओं में लिखिए तो बच्चों दशमलव संख्याओं में भी हमने लिख दिए हैं। इसके बाद में अगर हम देखें तो कार्यपत्रक नंबर उन्नीस हमारा आ जाता है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं कि राजू अभी कौन से पायदान पर खड़ा है? तीसरे पायदान, दूसरे में पाँचवें पायदान आंसर आएगा, तीसरे में दो छलांगे लगानी पड़ेगी आंसर आएगा, चौथे में पाँच छलांगे लगानी पड़ेगी आंसर आएगा और पाँचवें में दो छलांगे लगानी पड़ेगी आंसर आएगा। इसके बाद में बच्चों जो दूसरा प्रश्न है, दूसरे नंबर के प्रश्न के लिए भी आंसर्स हमने लिख दिए हैं, साथ ही में तीसरे नंबर के प्रश्न पर गोला लगा दिया है, तो इन पर आप लगा लीजिएगा देख करके। इसके बाद में जो है हमारा बच्चों अगला क्वेश्चन है, तो कार्यपत्रक नंबर बीस हमारा आ जाता है। यहाँ पर दिए गए पूर्णांक को संख्या रेखा पर क्रम में लिखना है, तो यहाँ पर हमें क्या दिया है, क्रम में हमने लिख दिया है, देख करके और लिख लीजिएगा। संख्याओं की तुलना करके बताइए कि कथन सत्य है या सत्य। तो बच्चों का वाला सत्य रहेगा, खा वाला सत्य रहेगा, गा वाला सत्य और घा वाला भी आपका असत्य। माइनस बीस से बड़े पूर्णांक हमें लिखने थे तो बच्चों माइनस की जो संख्याएँ होती है इसमें संख्याएँ हमें छोटी करनी होती है, जैसे कि उन्नीस के बाद में अट्ठारह, सत्रह, सोलह, पंद्रह, ये सभी क्या माइनस बीस से बड़े पाँच पूर्णांक हैं। माइनस छः से छोटे पाँच पूर्णांक लिखिए तो माइनस सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। निम्नलिखित संख्याओं के परावर्ती लिखिए, तो ये हमने लिख दिया पाँचवें और छठे प्रश्न का आंसर। कार्यपत्रक नंबर इक्कीस आपका आ जाता है, दक्षता त्रिविमीय थ्री डी आकृतियों की समझ बना पाना। नीचे दी गई त्रिविमीय आकृतियों की उपयुक्त संरचना को छांट करके सही का निशान हमें लगाना है, तो सही का निशान जिन पर हमने लगाया है लगा लीजिएगा। इसके बाद में त्रिविमीय थ्री डी आकृतियों को उनकी सही संरचना के साथ मिलान करना है, तो ये बच्चों हमने मिलान कर दिया है, आप भी कर लीजिएगा। अगला हम देख लेते हैं यहाँ पर नीचे दी गई संरचना में से किन किन का घन निर्माण कर सकते हैं, उपयुक्त विकल्प पर सही निशान लगाना है, तो खा वाले पर बच्चों आपको सही निशान लगा देना है। इसके बाद में कार्यपत्रक नंबर बाईस हमारा आ जाता है, द्विमितीय टू डी एवं थ्री डी आकृतियों की समझ बना पाना, तो इनमें बच्चों मिलान कर लीजिएगा। इसके बाद में आकृतियों को देख करके सारणी की पूर्ति हमें करनी है, तो ये सारणी की पूर्ति बच्चों आप यहाँ से कर लोगे।
चलिए अगला हम देख लेते हैं, नीचे दी गई वस्तुएं किस प्रकार की त्रिविमीय थ्री डी आकृति के उदाहरण है बताइए। पहले में बच्चों घनाभ आ जाएगा, दूसरे में आपका आ जाएगा गोला। चलिए इन क्वेश्चन के बाद में कार्यपत्रक नंबर तेईस आपका आ जाता है, इसे हम सॉल्व करते हैं। तो मिलान हमें करना है और बच्चों ये मिलान कुछ इस प्रकार से आप कर लोगे जैसे जैसे हमने किया है। इसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, आकृति में न्यून कोण, समकोण, सरल कोण व अधिक कोणों के क्रमांक नीचे सारणी में लिखिए। तो ये बच्चों हमने लिख दिए हैं क्रमांक। अगला क्वेश्चन हमारा है, चांदी की सहायता से दिए गए कोणों को माप करके लिखिए। तो, तो पहला कोण 120 डिग्री का है, दूसरा नाइन सिक्सटी डिग्री का है। अब है कार्यपत्रक नंबर 24। तो कार्यपत्रक नंबर 24 आप यहाँ से देखोगे, कोणों को पहचानने व मापने की समझ बना पाना, इन आकृतियों में कोणों को पहचान कर उनके नाम समकोण, न्यूनकोण, अधिक कोण, प्रतिवर्ती कोण हमें लिखना है। तो जो सारे जो कोण है नाप करके हमने लिख दिए हैं, यहाँ से देख करके और आप समझ करके और लिख लोगे। देखिए जो समकोण 90 डिग्री का होता है, 90 से कम फिर इधर न्यून कोण आ जाते हैं और 90 से ऊपर बच्चों आपका आ जाता है क्या, अधिक कोण, ठीक है। घड़ियों में कोणों को माप करके कोणों के नाम माप डिग्री में लिखिए। तो बच्चों पहला 90 डिग्री समकोण आ जाएगा, दूसरा 180 डिग्री का सरल कोण आ जाएगा, तीसरा 270 डिग्री का प्रतिवर्ती कोण, 90 डिग्री का समकोण, 180 डिग्री का सरल और 0 डिग्री का शून्य कोण। कार्यपत्रक नंबर 25 हमारा आ जाता है। चलिए इसे सॉल्व करेंगे। नीचे दिए गए कोणों को चांदी की सहायता से नाप करके हमें लिखना है। तो पहला 60 डिग्री का है, दूसरा 180 का, तीसरा 130 का और चौथा है 55 डिग्री का। आप नाप कर भी देख सकते हो अपने चांदी से। पांचवा आपका आ जाएगा बच्चों, पांचवी का हमने नहीं लिखा। लगभग लगभग बच्चों इसे आप चांदी की सहायता से नापिएगा, ये प्रश्न आपके लिए हम छोड़ रहे हैं। देखिए ना, पूरा सीधा अगर होता तो 90 का होता, तो ये बच्चों 90 से थोड़ा बहुत ही थोड़ा सा ही आपका कम होगा, ठीक है। ये आपका 180 डिग्री का हो जाएगा। नीचे दिए गए कोणों को चांदी की सहायता से बनाएंगे। तो बच्चों ये कोण हमने बना दिए, 45 का बनाया है, 65 का बनाया है, 90 का बनाया है और 70 का बनाया है, 155 का, 145 का। आकलन चार बच्चों आपका आ जाता है, घनाभ की फलक होती है तो वर्गाकार होती है। दूसरा जो प्रश्न है इसमें आपका आ जाएगा फिकाना। तीसरे नंबर का जो प्रश्न है इसमें आपका माइनस छब्बीस आ जाएगा। चौथे नंबर के प्रश्न में बच्चों आपको पैंसठ और पच्चीस आ जाएगा। पूर्णांक संख्या को संख्या रेखा पर दर्शाना है, तो इसमें बच्चों संख्या रेखा पर हमने दर्शा दिया है। खा वाला जो प्रश्न है इसे भी सॉल्व कर दिया है। नीचे दिए गए कोणों को चांदी की सहायता से नाप करके लिखना है। तो बच्चों ये तो जो सीधा पूरा सीधा वाला कोण होता है 90 डिग्री का ही हमेशा होता है, और जो दूसरा कोण है 155 डिग्री का है।
ज़ीरो से छोटी पाँच संख्याएँ हमें लिखनी थी तो बच्चों ज़ीरो से छोटी संख्याएँ भी होती हैं, लेकिन वह माइनस में होती है, जैसे कि माइनस में जो भी संख्याएँ होंगी वह क्या होंगी, ज़ीरो से छोटी होंगी। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, तो बच्चों इसमें तो आपका न्यून कोण आ जाएगा, इसमें आपका अधिक कोण आ जाएगा। कार्यपत्रक नंबर 26 को समझ लेते हैं। खाली बॉक्स में हमें संख्याएं भरनी थी। 20 मीटर बराबर बच्चों 2000 सेंटीमीटर होता है, 15 किलोमीटर बराबर 15000 मीटर। ऐसे ही हमने छः पैंतीस सौ दो चार लिखा है, ये आप लिख लोगे। दूसरा प्रश्न दिया है ग्राम को किलोग्राम में बदलिए, तो ग्राम को किलोग्राम में बदल करके हमने यहाँ पर लिख दिया है, आपको भी लिख लेना है। फिर जो बच्चों तीसरा प्रश्न है किलोग्राम को ग्राम में बदलिए, तो किलोग्राम को ग्राम में बदल करके भी हमने लिख दिया है, वह भी आप देखोगे और नोट कर लोगे। लीटर को मिलीलीटर में बदलिए चौथे नंबर के प्रश्न में, तो लीटर को मिलीलीटर में बदल करके हमने यहाँ पर लिख रखा है। बच्चों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इतने टाइम में। चौथे और पाँचवें नंबर का प्रश्न आप यहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। अब है हमारा कार्यपत्रक नंबर 27, दक्षता लंबाई मापन की समझ विकसित कर पाना। तन्मय अपनी मेज की लंबाई फीते से नाप रहा था। मेज दो मीटर पंद्रह सेंटीमीटर अर्थात दो सौ पंद्रह सेंटीमीटर लंबी निकली। वह इसे मोटर में लिखना चाह, मीटर में लिखना चाहता है, कैसे लिखेगा? तो आंसर भी हमें ऑलरेडी दिया है। अब बच्चों ये जो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, टोटल पांच प्रश्न दिए हैं, इनके आंसर हमने जस्ट आगे लिख दिए हैं, देख करके यहाँ से लिख लीजिएगा। इसके बाद में बच्चों आपका अगला क्वेश्चन आ जाता है, ये देखिए, ये आप यहाँ से देख करके और कंप्लीट कर लोगे। अगला बच्चों कार्यपत्रक नंबर 28, चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो कार्यपत्रक नंबर 28 के जो आंसर्स हैं हमने लिख दिए हैं, आपको भी लिख लेना है यहाँ से। अब ये बच्चों इसी के नीचे जो प्रश्न दिया गया है इनके आंसर आप देख सकते हो। इसके बाद में जो और प्रश्न दिए गए हैं इसके आंसर्स आप यहाँ से देख सकते हैं। चलिए बच्चों ये हमारा कंप्लीट हो जाता है। कार्यपत्रक नंबर उनतीस आ जाता है, इसमें मिलान करना है, यानी कि जोड़ी मिलानी है। जोड़ी हमने मिला दी है, ऐसे देख करके आप भी जोड़ी मिला लोगे।
चलिए बच्चों, ये तो होता है हमारा कंप्लीट। इसके बाद में हम देखते हैं जोड़ कीजिए, तो जोड़ करना है सिंपल से। पच्चीस में बारह जोड़ना है, देखिए पच्चीस में पाँच जोड़ लेते तीस हो जाएगा, तीस में बारह जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा क्या? चवालीस, और इधर ट्रिपल ज़ीरो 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 आ जाएगा क्योंकि मिलीलीटर को भी जोड़ना है। और ये सभी संख्याएं आप कर लीजिएगा। इसके बाद में बच्चों घटाव कीजिए, तो घटाव करना था, घटाव हमने यहाँ पर लिख दिया। चौथे नंबर के प्रश्न को बच्चों हमने यहाँ पर सॉल्व करके लिखा है, इसे आप देख लीजिएगा। पाँचवें नंबर के प्रश्न को भी सॉल्व करके लिख दिया है, यहाँ से देख करके और आप लिख लोगे। ठीक है, ब्लैक कलर में आंसर लिखा है तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये लिखा है आपका आंसर, यहाँ पर ये लिखा आपका आंसर। कार्यपत्रक नंबर तीस आ जाता है, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। चार मिनट में दो सौ छियालीस सेकंड होते हैं, चार घंटे तीस मिनट में दो सौ सत्तर मिनट, तीन घंटे में एक सौ अस्सी मिनट, एक घंटे में साठ मिनट होता है। निम्नांकित को जोड़ करके लिखना है, तो ये जोड़ करके हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। इसके बाद में हल कीजिए, तो हल करना है, ये देख लीजिए बच्चों, यहाँ से आप देख करके और हल कर लीजिएगा। अब जो पांचवा और छठा क्वेश्चन है इसे आप देख करके और यहाँ से कंप्लीट करोगे। तो बच्चों ये हो चुका आपका कंप्लीट वर्कशीट नंबर एक से लेकर के तीस तक। अगर आपको कुछ और वीडियोस देखनी है और कार्यपत्रक देखने हैं तो लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का दे देंगे। प्लेलिस्ट में आपके सभी कार्यपत्रक हैं, सेपरेट वीडियोस, प्रत्येक कार्यपत्रक एक कार्यपत्रक के लिए एक वीडियोस मिल जाएंगे। वहाँ से देख करके डिटेल में आप सभी कार्यपत्रक को अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, समझ सकते हैं।